Hello friends, this is Deepak Singh और आज लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हम एक प्यारा सा कोट पढ़ेंगे जो बहुत ही इंस्पायरिंग भी है और वो किसी कंटेक्स्ट में हम पढ़ेंगे। और ये कोट है, इनफैक्ट ये पॉलिटिकल कार्टून है कि first they ignore you, then they laugh at you, then they fight you, then you win. तो मतलब यही है कि इग्नोर भी करा जाता है, आपका मजाक भी उड़ाया जाता है, आपसे लड़ा भी जाता है, आपको पीटा भी जाता है, मारा भी जाता है, but ultimately you win. End में होता है ना, अंत में जीत तो होता है, जो जीता वही सिकंदर। तो ये पॉलिटिकल कार्टून आया था अभी रिसेंटली और इसे मैं चाहा कि आप लोगों से शेयर करूं। और ये मैं किस लिए कर रहा हूं, और नीचे साथ में लिखा हुआ है यहाँ पे, इसमें यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है ये कि प्राइम मिनिस्टर अनाउंस्ड, ये जो लिखा हुआ है रिपील ऑफ लॉस। तो जो farm laws थे जिनके ऊपर से पिछले एक साल से ज़्यादा से टाइम हो गया तो उस पर प्रोटेस्ट चले जा रहा है, तो वो फाइनली अब प्रधानमंत्री ने अनाउंस करा है कि उसे आने वाले जो विंटर सेशन है, जो मोस्ट प्रॉब्ली नवंबर उनतीस से स्टार्ट होगा, तो उसमें वहाँ पे प्रधानमंत्री ने अनाउंस करा है कि farm laws जो जिन पर प्रोटेस्ट चल रहा था उन्हें रिपील कर दिया जाएगा। और ये अनाउंसमेंट उन्होंने प्रधानमंत्री ने करी थी। और ये कार्टून में दिखाया गया है मोस्ट प्रॉब्ली कि ये महात्मा गांधी हैं और साथ में आपके जो फार्मर्स हैं, और मोस्ट प्रिडोमिनेंटली उसमें सिख फार्मर्स थे जो उनका रोल था, तो ये शो करा गया है। तो इस कंटेक्स्ट में हम टॉपिक डिस्कस करेंगे आपके farm laws का, जो अभी रिपील कर दिए गए हैं, मतलब जिसकी अनाउंसमेंट करी गई है रिपील करने की। इस लेक्चर, ये जो सीरीज है जो farm laws की जो रिपील की है, इसमें दो लेक्चर्स हैं, इसमें और भी कुछ अनाउंसमेंट्स करी है, उसका भी ऊपर भी मैं लेक्चर आपका कवर करूंगा। तो पहला एक जो लेक्चर मैंने इसके अंदर कंडक्ट करा था वो था कि what is the process of repealing a law. वो मैंने पॉलिटिक्स की एंड गवर्नेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने कवर करा था। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि तीन तरीके हैं, सनसेट क्लॉज हो गया आपका, आपका ऑर्डिनेंस रूट हो गया, साथ में फिर आपका हो गया एक लॉ के थ्रू पास करना। और वो लॉ पार्लियामेंट का जो होता, uh, जो पार्लियामेंट अगर लॉ पास करेगी रिपील करने के लिए किसी पर्टिकुलर लॉ को, सो उसके लिए पार्लियामेंट डिराइव करती power from article two forty five of the Indian constitution. तो वो lecture A Cube I A S की यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, उस पर मैंने वो लेक्चर कंडक्ट करा, तो वो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी कंटेक्स्ट में, इसी बैकग्राउंड में, इस प्यारी थॉट के साथ, ये वैसे भी काफ़ी इंस्पायरिंग थॉट थी वो यूपीएससी एस्पिरेंट्स को ओवरऑल, इसको आप वैसे अपने लाइफ में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं कि हो सकता है कि पहले वो आप लोगों को इग्नोर करें, आप किसी को बताएं कि मेरा यूपीएससी का ड्रीम है ये, आप हो सकता है वो आपको इग्नोर करेंगे, हो सकता है आपका मजाक उड़ाएंगे, हो सकता है आपसे लड़ेंगे, काफ़ी लोग आपको कहेंगे कि यार मत करो, हो सकता है पेरेंटल प्रेशर हो गया या फिर आपके आ, कुछ भी हो गया, रिलेशनशिप्स हो गए आपके, तो उसमें वहाँ पे हो सकता है लोग आपसे लड़े इस बारे में, पर ultimately you will win if you have persistence, if you have focus, then ultimately you will win. आप लोगों को इग्नोर भी करेंगे, अल्टीमेटली अंत में जीत आपकी होगी, निश्चित होगी। तो इसी कंटेक्स्ट में, इसी मोटिवेटिंग थॉट के साथ हम farm laws के बारे में पढ़ेंगे। Again I will be covering in a three C approach, comprehensive, concise and contemporary.
जो भी अब तक की डेवलपमेंट्स हुई हैं फ्रॉम स्टार्ट टू एंड अब तक जो हुई हैं उसको मैं कवर करूंगा, एनालिसिस बताऊंगा इन अ कॉम्प्रिहेंसिव मैनर, साथ में कंसाइज वे में आपको बताऊंगा। तो यही मैंने आपको बताया था कि जिनके ऊपर प्रोटेस्ट चल रहा था पिछले साल से, चौदह पंद्रह महीने हो गए, तो उनको अब डिसाइड करा है कि रिपील विड्रॉ करने का जो farm laws हैं। और ये अपकमिंग विंटर सेशन में प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि उसे रिपील कर दिया जाएगा। और उन्होंने कहा है अपने सारे प्रोटेस्टर्स को कि अब ये आप जा सकते हैं, प्लीज़ अपने घर जाइए, आराम करिए आप। पर वो अभी भी जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो सारे आपके फार्म यूनियंस के लीडर्स हैं, उन्होंने कहा है हम तभी वापस जाएंगे घर जब आप असली में रिपील करेंगे विंटर सेशन में। तो देखते हैं आगे आने वाले दिनों में क्या डेवलपमेंट होगी। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने यही कहा कि जो farm laws हैं, उन्होंने ये भी कहा, माफ़ी भी मांगी कि चलो अगर मेरी तरफ से कुछ नुकसान हुआ, आपको गलतफहमी हुई तो उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ। पर साथ में प्रधानमंत्री मोदी जी ने ये कहा कि ये जो लॉस थे ये अल्टीमेटली आपके बेनिफिट के लिए थे, बट मिसकम्युनिकेशन की वजह से हो सकता है आप लोगों को शायद समझ नहीं आए या फिर हम ढंग से आपको कन्वे नहीं कर पाए, पर उसमें ब्लेम गेम में वो नहीं जाना चाहते। वो कहते हैं कि हमारी इंटेंशन अच्छी थी, हम उसको ढंग से कन्वे नहीं कर पाए, इंप्लीमेंट नहीं कर पाए, वो हमारी गलती है जो भी है, पर हम ये रिपील कर रहे हैं। Ultimately we are agreeing to your demands. ऐसा नहीं कि सस्पेंड कर रहे, रिपील ही कर रहे हैं उनको। बट उन्होंने कहा कि नहीं नहीं अन्नदाता हो आप तो उनका आपका तो ख्याल रखना है। पर इसका जो अलग एस्पेक्ट है वो ये है कि पॉलिटिकल एस्पेक्ट है, क्योंकि अभी दो हज़ार बाईस में इलेक्शंस होने वाले हैं और जो मेजर स्टेट्स हैं आपकी, उत्तर प्रदेश हो गया, पंजाब हो गया, जो उसमें एग्रीकल्चरल बेल्ट है, वहाँ पे जो फार्मर्स का इतना ज़्यादा रोल है, जो आपके फूड ग्रेन सप्लाई करते हैं, ये आपकी ग्रीन रेवोल्यूशन की बेल्ट भी रही है, तो वहाँ पे रिजेंटमेंट काफ़ी हो रही थी। और लग रहा था कि अगर जो इतनी सारी कॉन्ट्रोवर्सीज हुई हैं आपकी वहाँ पे singhu border पे, लखीमपुर खेरी हो गया, हर जगह पे इतनी कॉन्ट्रोवर्सीज हुई हैं, तो अगर ये farm laws को रिपील नहीं करा गया, वापस नहीं लिया गया, तो लग रहा था कि इलेक्शंस भी शायद हार सकती है या फिर हारेगी नहीं तो कम नंबर तो आएंगे। तो इसी कंटेक्स्ट में ये farm laws रिपील करे गए हैं, मतलब ये अनाउंसमेंट करा गया है। अब कौन से लॉज थे जो बेसिक देखा जाए तो लॉस आपके तीन कंटेक्स्ट में थे। एक हो गया आपका कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के कंटेक्स्ट में हो गया, जो रिलेटेड टू एम एस पी भी है। लोग ये जो फार्मर्स का था उनकी कंसर्न थी कि शायद एम एस पी रिपील कर दिया जाएगा, गवर्नमेंट ने श्योर करा था नहीं करेंगे हम रिपील, पर फार्मर्स को लग रहा था कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के चक्कर में। दूसरा आपका था फ्री मूवमेंट ऑफ आपका वहाँ पे फार्मर्स को फ्रीडम दी जाएगी ट्रेड के लिए, inter state as well as intra state. और तीसरा हो गया एसेंशियल कमोडिटीज के कंटेक्स्ट में। तो उनके नाम क्या है? Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Insurance Assurance and Farm Services Act of two thousand twenty. ये आपका कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के रिलेटेड में था और आपका एम एस पी के कंटेक्स्ट में भी जो इस पर कंट्रोवर्सी थी वो था। दूसरा हो गया Farmer Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Act of two thousand twenty. ये मैंने आपको बताया था giving freedom to the farmers for intra state as well as inter state, ये ए पी एम सीज के कंटेक्स्ट में था। और तीसरा था Essential Commodities Amendment Act of two thousand twenty.
इस पे ज़्यादा कुछ कंट्रोवर्सी नहीं थी, जो मेन इस पे जो कंट्रोवर्सी थी वो इन दोनों पे ही थी। इसमें ये भी कहा गया था कि चलो हम उसके बारे में पढ़ते हैं कि जैसे कॉर्पोरेट्स को भी काफ़ी क्रिटिसाइज करा जाता था कि उनको भी फ्रीडम मिल जाएगी एक्सप्लॉइट करने के लिए, ये भी क्रिटिसिज्म था। अभी इसकी ब्रीफ टाइमलाइन देख लेते हैं। अगर ब्रीफली देखें तो ओरिजिनल जो इसकी टाइमलाइन थी, ये हिंदू में बड़ा अच्छा सा एक टाइमलाइन का फ्रंट पेज पे आया था, इन्फोग्राफिक आया था जिसमें पूरी टाइमलाइन बताई थी। ये एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि ये जो लेक्चर है ये आपके काफ़ी सारे आस्पेक्ट आपके टच करता है, ये मल्टी डायमेंशनल टॉपिक है। पॉलिटी एंड गवर्नेंस के लिए मैंने आपको बताया था कि repealing a law का क्या रोल रहता है, उस कंटेक्स्ट में पूछा जा सकता है क्वेश्चन प्रीलिम्स और मेंस में, तो पॉलिटी एंड गवर्नेंस के लिए हो गया। सोशल इश्यूज के कंटेक्स्ट में देखा जाए तो प्रेजेंट मूवमेंट्स हो गई, एग्रीकल्चरल मूवमेंट्स हो गई, तो उस कंटेक्स्ट में पूछ सकते हैं। न्यू फार्म मूवमेंट्स क्या, इकोनॉमी के कंटेक्स्ट हो गया आपका, एम एस पी हो गया, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो गया, रोल ऑफ ए पी एम सीज हो गया, ये सब काफ़ी सारे जो टॉपिक्स हैं उनको टच कर सकते हैं। तो ये है आपका। तो अब ब्रीफ टाइमलाइन देखते हैं कि जो प्रोटेस्ट एक्चुअली मतलब जो कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी वो हुई थी जून में, जब तीन ऑर्डिनेंस आपके प्रोमलगेट करे गए थे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा, और ये जून पाँच को हुए थे, प्रोमलगेट करे थे, और ये farm laws के ऑर्डिनेंस थे, ऑर्डिनेंस रूटी। एक देखा जाए तो चालाकी की बात ये भी देखी जा सकती है कि जब उन्होंने farm laws को इम्प्लीमेंट करना था तब स्टार्ट ऑर्डिनेंस से हुई थी, पर अभी इन्होंने ऑर्डिनेंस पास नहीं करा, अब करें सीधे पार्लियामेंट का वेट करेंगे। मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी एक बात यही कही थी कि अभी ई डी और सी बी आई की जो डायरेक्टर्स की जो टेन्योर उन्होंने एक्सटेंड करा है उसके लिए उन्होंने ऑर्डिनेंस पास कर दिया, पर farm laws को रिपील करने के लिए ऑर्डिनेंस पास नहीं कर रहे, उसमें विंटर सेशन में करेंगे। अगर इतनी जल्दी थी तो ऑर्डिनेंस पास कर देते, गुरु पुरब पे ही ये अनाउंसमेंट दी थी, इससे अच्छा और क्या आपके लिए गिफ्ट हो जाता कि आ, एक ये farm laws जो है कंट्रोवर्शियल farm laws है उनको रिपील कर दिए हैं। गुरु पुरब पे इन्होंने दो चीज़ें करी थी, एक करतारपुर कॉरिडोर को रीओपन करा था, उसके ऊपर मैं लेक्चर ऑलरेडी यहाँ पे A-Cube IAS के चैनल पे कंडक्ट कर चुका हूँ। दूसरा ये था, तो जून पाँच दो हज़ार बीस को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने ऑर्डिनेंस आपके प्रोमलगेट करे थे और इन ऑर्डिनेंस को रिपील कर दिया गया था विद the three acts जिसके बारे में मैंने मेंशन करा था इन सितंबर दो हज़ार बीस। फिर उसके बाद जो मेजर डेवलपमेंट हुई थी कि सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया था जनवरी बारह दो हज़ार इक्कीस तक। तो यानी कि देखा जाए ऑर्डिनेंस से लेकर जनवरी बारह तक देखा जाए तो दो सौ इक्कीस दिन ये इफेक्ट में रहे थे। पर उसके बाद अगर इस पर स्टे भी लगा दिया गया तो स्टे लगाया था इंप्लीमेंटेशन पे, तो लेकिन लॉ तो अभी भी वहां पे आपकी लॉ बुक्स में है आपका, तो इसी वजह से कंट्रोवर्सी चल रही थी। साथ में मैंने आपको ये भी बताना चाहूंगा कि एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि क्या अगर कोई लॉ जिस पे ऑलरेडी स्टे लगा हुआ है क्या उसे रिपील करने की जरूरत है नहीं है, ये एक बन सकता है इस पे क्वेश्चन। तो मैं कहूंगा कि हाँ बिल्कुल उसे रिपील करने की जरूरत है, not in a subjective manner, but ultimately उसको अगर उसको मतलब ये कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि अगर कोई लॉ है इस पे स्टे लगाया हुआ सुप्रीम कोर्ट ने तो उसे रिपील नहीं कर सकते।
उसे रिपील कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि वो स्टे पे लगा हुआ है तो इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो सकती उसकी। तो अब इसकी हम डिटेल में टाइमलाइन देख लेते हैं। ऑर्डिनेंस मैंने आपको बता दिया था कि ये आपका जून में हुआ था, ऑर्डिनेंस आपका प्रोमलगेट करा था। फिर सितंबर पंद्रह से बाईस के बीच में पार्लियामेंट के दोनों हाउसेज ने, लोकसभा और राज्यसभा ने इन तीन फार्म बिल्स को ये आपका पास कर दिया गया था। फिर फार्मर्स ने प्रोटेस्ट लगाए थे, जो आपकी थी ऑल इंडिया किसान संघर्ष coordination committee, all India Kisan Sangharsh coordination committee. जब फार्म यूनियंस के बारे में बात करेंगे, जब फार्मर मूवमेंट की बात करेंगे, तो आप ऐसे भारतीय किसान यूनियन हो गया, ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी, इनके भी नाम लीजिएगा। ये मत सिर्फ एक होता ना कि फार्मर्स यूनाइटेड, आप ये कहेंगे कि farmers united under this umbrella organisation, तो ये एक ज़्यादा आपके मेंस के आंसर में इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ेगा। तो इन्होंने प्रोटेस्ट शुरू करा और उसी के सब्सिक्वेंटली शिरोमणि अकाली दल, उन्होंने B J P led N D A alliance को छोड़ दिया था। गवर्नमेंट ने फिर पहला राउंड ऑफ डिस्कशन लिया था दिसंबर में, पर सीरियसली नहीं लिया था उसमें। फिर फार्मर्स ने जो गवर्नमेंट के जो प्रपोजल थे उसको भी रिजेक्ट कर दिया था। गवर्नमेंट ने करा था कि थोड़ी बहुत हम अमेंडमेंट कर देते हैं, उसको भी रिजेक्ट कर दिया था। फिर भारतीय किसान यूनियन जो एक ट्रेड यूनियन है आपकी, वो सुप्रीम कोर्ट गई अगेंस्ट these laws, और सुप्रीम कोर्ट ने जनवरी बारह दो हज़ार इक्कीस जो मैंने आपको बताया था उसकी इंप्लीमेंटेशन स्टे कर दी थी and it setup a four member committee, उसने कमेटी सेटअप कर दी थी। फिर जनवरी छब्बीस को जब वहाँ पे आपके फार्मर्स ट्रैक्टर्स लेके आपके दिल्ली के अंदर आ गए थे, singhu border भी प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो काफ़ी ज़्यादा आपकी वहाँ पे आपकी कंट्रोवर्सी हुई थी। जब वहाँ पे रिपब्लिक वहाँ पे लाल किले पे भी चढ़ गए थे, वहाँ पे भी काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई थी। तो मतलब एक कहा जाता है कि अलग सा ही दिन था वो, काफ़ी कंट्रोवर्शियल दिन रहा था। तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वायलेंट हो गए थे। उसके बाद लगा था कि यार अब कुछ सीरियसली स्टेप लेने पड़ेंगे, तो गवर्नमेंट ने प्रपोज करा कि हम ये सस्पेंड कर देंगे laws for a year and a half और साथ में एक जॉइंट कमेटी सेटअप करेंगे, पर फार्मर्स ने तब भी रिजेक्ट कर दिया। कोरोना वायरस आया, ठंड आ गई, कुछ भी हो गया, वो वहां से नहीं हिले। मतलब दाद देनी पड़ेगी फार्मर्स की, रिस्पेक्ट टू that. फिर जुलाई आ गया, जुलाई में भी उन्होंने वहां पे रिपब्लिक डे वाला क्लैश काफी वायलेंट था। फिर वहां पे उन्होंने मानसून सेशन जो हुआ था पार्लियामेंट का, तब फार्मर्स ने, दोस्तों प्रोटेस्टिंग फार्मर्स ने, उन्होंने अपनी पैरेलल एक मानसून सेशन शुरू कर दिया, किसान सांसद, नियर the parliament house. तो आप देख सकते हैं कि प्रोटेस्ट करने के कितने यूनिक यूनिक तरीके हैं। उन्होंने कभी प्रोटेस्ट मूवमेंट को अपना कभी नीचे गिरने नहीं दिया, मोटिवेशन कम नहीं होने दी। और फिर अक्टूबर में, अभी रिसेंटली अक्टूबर के महीने में सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व करा था कि it was not against people's right to protest even on matters that are sub judice, यानी कि जो मैटर पे अभी सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन फाइल करी गई है, मैटर डिसाइड करा, उसे सबजुडाइज कहते हैं। मतलब कि अगर जुडिशरी में ऑलरेडी मैटर है उस पर और सुप्रीम कोर्ट ने तो इसको स्टे भी लगा दिया था लॉस को, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फार्मर्स का फिर भी राइट है to protest on matters that are sub judice. ये क्वेश्चन बन सकता है इसमें M C Q point of view से, बड़ा इंपॉर्टेंट है।
बट साथ में ये भी कहा था कि पब्लिक रोड्स को इंडेफिनेटली ब्लॉक नहीं कर सकते। तो उन्होंने कहा था ये नहीं कि बिना बात पे आप यहाँ पे रोड्स को ब्लॉक कर दें, आप कैपिटल के अंदर आ जाएं या फिर कहीं पे भी किसी पे भी आ जाए तो उनको ब्लॉक करना। तो उस पर उन्होंने कहा था, तो लग रहा था कि शायद हो सकता है फार्म के आ, के जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं, इतना सब कुछ होने के बाद भी नहीं फार्मर्स माने और या फिर गवर्नमेंट भी नहीं मानी, दोनों ही एडमेंट रहे। मोदी जी ने नॉर्मली मतलब होता है कि उन्होंने डिसीजन ले लिया, वो कहते हैं ना कि एक बार कमिटमेंट कर दी तो अपने आप की भी नहीं सुनता, तो मोदी जी भी थोड़ी इसी टाइप की पर्सनालिटी है। बट अब इलेक्शंस आने, मतलब इतने सब होने के बाद भी मोदी जी और जो अमित शाह हो गए, जो बाकी सारी जो एन डी ए गवर्नमेंट है, बी जे पी गवर्नमेंट है, उन्होंने रिलेंट नहीं करा। बट अल्टीमेटली जब इलेक्शंस की बारी आई, लोग यही कह रहे हैं कि इलेक्शंस आने वाले हैं and it's a do or die situation for them also, कि अगर ये रिपील नहीं करी हो सकता है कि वोट्स उनके फेवर में ना आए। एक ये रीज़न है, हो सकता है वो शायद अंदर से ही हृदय परिवर्तन आ गया, पर काफ़ी लोगों का पॉलिटिकल कमेंटेटर्स का ये है कि शायद इलेक्शंस के दिमाग में रखते हुए उन्होंने रिपील करे हैं। तो अभी मैंने आपको बताया था उन लॉस के बारे में, ये उसकी ब्रीफ टाइमलाइन थी, ये काफ़ी रेलेवेंट है। अब मैं लॉस के बारे में बता देता हूँ आपको। <clears throat> तो जो तीनों लॉ हैं उस पर क्या क्या नाम था, क्या उसकी प्रोविजंस थी, गवर्नमेंट का क्या व्यू था और फार्मर्स का क्या व्यू था। ये थोड़ा सा एग्जॉस्टिव हो सकता है, पर इस लेक्चर को देखने के बाद आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो पहला लॉ हो गया जिसके बारे में हम बात करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के कंटेक्स्ट में था, उसका नाम था farmers empowerment and protection and protection agreement of price assurance and farm services act. अब इसका फीचर क्या था, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? इसका मतलब यह है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग अलाउ कर देंगे, यानी कि फार्मर्स क्या करेंगे, वो डायरेक्ट एग्रीमेंट के एंटर कर सकते हैं विद आपका जो हो गया, आपके जो कॉर्पोरेट्स हो गए, एक्सपोर्टर्स हो गए, या फिर जो बड़े आपके जो कोई भी आपके लार्ज बायर्स हो गए, उनके साथ डायरेक्ट एग्रीमेंट में आ सकते हैं। एक प्री डिसाइडेड प्राइस होगा कि ये प्राइस है, जब प्राइस आपका डिसाइड कर लेंगे और उसके बाद मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर लेंगे और उसके बाद उसी प्राइस पे हम आपको ये आपका जो फार्म प्रोड्यूस है, एग्री प्रोड्यूस है, ये आपको डिलीवर कर देंगे। तो इसे काफ़ी इस पर डिबेट चलता भी रहता है, कुछ इसके बेनिफिट्स भी रहते हैं, ये भी एक डिबेटेबल टॉपिक है। अगर ज़्यादा हुआ तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे मैं एक लेक्चर भी कंडक्ट कर लेता हूँ। In fact I will conduct lecture on contract farming, तो इस पर मैं एक लेक्चर अपलोड भी कर दूंगा कि उसके डिबेट, उसके प्रॉज एंड कॉन्स भी मैं कर लूँगा डिस्कस। तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के कंटेक्स्ट में तो ये एक डिबेटेबल रहता है, इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स भी रहे हैं, काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सीज कॉन्ट्रोवर्शियल एग्जाम्पल्स भी रहे हैं। तो ये था, तो गवर्नमेंट का ये था कि फार्मर्स को अच्छा खासा प्राइस मिलेगा। वो ये कहते हैं कि crop prices under this law would be determined by market forces. तो यानी कि अगर कोई क्रॉप डिमांड में है तो यानी कि फार्मर्स उसके लिए ज़्यादा अच्छा पैसा ले कोट कर सकते हैं। वो होता है ना डिमांड और सप्लाई का होता है कि अगर काफ़ी ज़्यादा क्रॉप अगर डिमांड में है तो ज़्यादा प्राइस आप हायर कोट कर सकते हैं, तो फार्मर्स को बेनिफिट मिलेगा, ये गवर्नमेंट का कहना था। और साथ में जो दूसरा लॉ है जो इंटर ट्रेड वगैरह, इंटर स्टेट ट्रेड आपका अलाउ करेगा, farmers could sell in demand crops at the highest possible price in other states also.
और साथ में ये भी कहा जाता है कि this would eliminate agricultural middleman. Contract farming में क्या होता है कि डायरेक्ट एग्रीमेंट में जा सकते हैं, तो पंजाब में जैसे आरथियाज हो गए आपके। फिर इस तरीके से जो मिडलमैन है, कहीं कहते हैं कि उनका बहुत ज़्यादा रोल रहता है, कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल भी रहता है उनका। तो कहते हैं कि वो जो मिडलमैन है वो हट जाएगा, फार्मर्स को भी बेटर प्राइस मिलेगा और हो सकता है ओवरऑल प्राइस भी उससे कम हो जाए, तो यानी कि कंज्यूमर को भी बेनिफिट रहेगा। तो एग्री कंपनीज हो गई, एग्री फर्म्स हो गई आपकी, तो इस तरीके से ये बेनिफिट है। जैसे पेप्सिको का भी आप देखें, पेप्सिको कितनी बार होता है हम देखते हैं पोटैटो फार्मर्स के साथ आपके एंटर करा हुआ agreement for their Lay's chips, तो आपने कभी पढ़ा भी होगा, तो वो एक कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का काफ़ी एक एग्जाम्पल माना जाता है। ये तो गवर्नमेंट का व्यू था, मैंने आपको फीचर बता दिया, गवर्नमेंट का व्यू बता दिया। अब मैं बताता हूँ फार्मर्स कहते हैं। फार्मर्स कहते हैं कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है उसके अंदर लग रहा था, क्योंकि गवर्नमेंट ने तो कहा था कि जो भी इसके अंदर जो क्रॉप प्राइस होगा that would be determined by the market forces, but government को लगा कि इस न्यू लॉ के चक्कर में एम एस पी एलिमिनेट हो जाएगा। They also feared, क्योंकि अब बड़े कॉर्पोरेट्स आ जाएंगे इसके अंदर, वहां पे वो फार्मर्स के साथ डायरेक्ट एग्रीमेंट में आपके एंटर कर लेंगे, तो लग रहा था फार्मर्स का ये व्यू था। They also feared that that would lead to corporatization of agriculture, जिसमें लार्ज कॉर्पोरेट्स होंगे वो डिक्टेट करेंगे टर्म्स, तो फार्मर्स एक तरीके से, और लो प्राइसेस वहां पे डिक्टेट करेंगे टर्म्स, तो फार्मर्स वहां पे रेजिस्ट नहीं कर पाएंगे, मतलब उनको डील अच्छी नहीं मिलेगी, तो हो सकता है कि कम प्राइस मिले फार्मर्स को अल्टीमेटली। बात तो गवर्नमेंट कह रही है कि ज़्यादा प्राइसेस की, पर हो सकता है कम प्राइस मिले। और स्मॉल और मार्जिनल लैंड लेबरर्स हो गए, लैंड होल्डर्स हो गए, तो ये जो है ये बार्गेनिंग पावर इनकी कम रहेगी, क्योंकि यूनाइटेड भी है, वीक भी है फाइनेंशियली देखा जाए तो। तो कॉन्ट्रैक्ट्स को समझने में, जैसे मैं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का लेक्चर कभी अलग से डिस्कस करूंगा, तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि वहां पे एक काफ़ी डिबेटेबल इशू रहता ही है इसमें। तो इस कंटेक्स्ट में जो प्राइसेस हैं वो रेगुलेट ढंग से होंगे नहीं, और यहाँ पे स्मॉल फार्मर्स को खासकर यहाँ पे डिसएडवांटेज मिलेगी। साथ में मैं लेकिन ये ऐड करना चाहूँगा कि जैसे प्रधानमंत्री ने भी बाद में एश्योरेंस दी थी, मतलब पिछले कुछ महीनों में, कि एम एस पी एलिमिनेट करने की बात हो ही नहीं रही, ये आपके वन का महम है, वहम है, हम एम एस पी डिसकंटिन्यू नहीं करेंगे। उसके बाद काफ़ी बार इन्होंने अनाउंसमेंट करके एम एस पी बढ़ाया भी था पिछले कुछ महीनों में। बट फार्मर्स ने यही कहा था कि जब मंडीज का, जब जब मैंने बताया था इंटर स्टेट और आपका इंट्रा जो आपका दूसरा लॉ है उसके थ्रू मंडीज को भी बाईपास कर सकते हैं, मिडिल मैन की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो वहां पे लगता है कि वहां पे आपका जो प्राइस है उसको ढंग से मॉनिटर करना मुश्किल होगा। So by eliminating the mandis it would make it difficult for the government to monitor each transaction and ensure fair prices. तो यानी कि जो आपका प्राइस डिटरमाइन हुआ है, अगर वहां पे आपके जो कॉर्पोरेट्स हैं If they are not agreeing to that price, तो वह कहाँ पे जाएंगे। तो ये फार्मर्स की कंसर्न थी कि जो रेगुलेटेड स्पेसेस होते हैं, जो ए पी एम सीज वगैरह होती हैं, वो भी मैं दूसरे उस पर आऊँगा अभी जो लॉ पे, तो उसमें यही कहा था कि ओवरऑल उनको अच्छी डील नहीं मिल पाएगी, उनमें एक्सप्लॉयटेशन के ज़्यादा चांसेस है, कॉर्पोरेटाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर है, इस टाइप की आप टर्म्स आप यूज़ कर सकते हैं मेंस के आंसर में। तो इस कंटेक्स्ट में ये डिबेट चल रहा था। गवर्नमेंट ने एश्योरेंस दी थी, again the law did not explicitly discontinue M S P, पर साथ में यही कहा था कि market forces will determine, so that is an ambiguous term. तो ये आपका पहला लॉ था, इसको हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया, इसके फीचर थे, गवर्नमेंट का क्या व्यू था, फार्मर्स का क्या व्यू था। अब हम आते हैं दूसरे वाले लॉ पे आता है और जिसका नाम है farmer produce trade and commerce act promotion and facilitation, farmers produce trade and commerce promotion and facilitation act. अब ये लॉ क्या कहता है, गवर्नमेंट का ये व्यू था कि this law would enable farmers barrier free intra and inter state trade. Inter state हो गया यानी कि दो स्टेट्स के बीच में हो गया, यानी कि पंजाब और महाराष्ट्र के बीच में ट्रेड की बात हो गई, इंट्रा हो गया सिर्फ पंजाब के अंदर हो गया। तो this would enable farmers barrier free intra and inter state trade of all farm produce which they could sell at the markets of their choice even if in the other state. तो ये था कि फार्मर्स को फ्रीडम दी जाएगी, they would not have to pay a tax collected by the state. ये एक और इसका की प्रोविजन था इसका, क्योंकि अभी हम करंटली देखा जाए तो करंटली क्या होता है, जो करंटली फार्म प्रोड्यूस है that is sold at a notified wholesale market और mandis run by A P M Cs, agricultural produce marketing committees. ये करंट सिनेरियो है जिसमें क्या होता है, farmers take their produce to the local markets जो आपकी ए पी एम सी द्वारा आपकी रन करी जाती है, where licensed middleman buy from them at prices set by the auction before selling to institutional buyers. तो ये मिडलमैन एलिमिनेट करने की बात कर रही थी, जो आपका पहला लॉ भी जो मैंने आपका बात करी थी, दूसरा लॉ इसको फिर कह रहा था। तो ये करंट सिनेरियो है। इसको अब ये कर रहा था कि इन वो आपका होता है ना, वो इन कंजक्शन विद आपका फर्स्ट लॉ, ये इंश्योर कर रहा था कि अब वो किसी भी स्टेट में, ऐसा नहीं है कि उनको ए पी एम सी द्वारा जो डेजिग्नेटेड मार्केट है वहीं पे जाके उसको अपना प्रोड्यूस सेल करना पड़ेगा, उनका मन करेगा वो किसी भी स्टेट में सेल कर सकते हैं। तो फर्स्ट और लॉ एक दूसरे के वहां पे आपको सप्लीमेंट कर रहे थे। तो ये आपका गवर्नमेंट का व्यू था। तो मैंने आपको बताया था कि करंट सिनेरियो क्या है, ये ए पी एम सी वाला जो मंडीज का जो है, और दूसरा मैंने आपको बताया कि गवर्नमेंट ने क्या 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 चेंज कर देगा, क्या इसके फीचर हैं इसका। तो देखने में अच्छा लग रहा है कि भाई कहीं पे भी वो उनको फ्रीडम दी जा रही है, साथ में उनको टैक्स कलेक्टेड बाय स्टेट्स वाला जो है वो भी एलिमिनेट कर दिया जाएगा। तो ये पॉजिटिव्स हैं इसके। अब फार्मर्स का क्या व्यू था, तो फार्मर्स का ये था, पहली बात तो ये कि ऑलरेडी स्मॉल और जो मार्जिनल फार्मर्स हैं वो they are not in a position कि वहां पे वो इंटर स्टेट ट्रेडिंग में आपके इन्वॉल्व हो जाएंगे। तो उनके लिए ए पी एम सीज वगैरह, वो कह रहे थे कि अगर ए पी एम सीज को जो मंडीज हैं उनको अगर एलिमिनेट कर दिया जाएगा, उनकी एक कंसर्न्स थी, तो वो कहाँ पे वहाँ पे आपका ट्रैवल करके जाएंगे, कि अगर उन्हें एलिमिनेट कर दिया जाएगा तो उनके लिए बड़ा मुश्किल है दूसरी स्टेट में जाके ट्रैवल करना, वहाँ पे ट्रेडिंग करना, उनको ढंग से उनके पास रिसोर्सेज ही नहीं है because of travel and storage resources के चक्कर में, क्योंकि आपके जो पेरिशेबल, आपके जो आ, आपकी जो फूड आइटम्स हो गए, आपके फ्रूट्स हो गए, जिनकी शेल्फ लाइफ बहुत कम होती है, तो उसके लिए स्टोरेज रिक्वायरमेंट चाहिए, पूरा प्रॉपर आपका ट्रैवलिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, आपकी जो आपकी ट्रेन्स हो गई, आपकी डेजिक वो फ्रीट कॉरिडोर्स होने चाहिए, ये सब बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये सब उनके लिए रेलेवेंट रहेगा नहीं, इसी वजह से वो लोकल होलसेल मार्केट में जाते हैं। पर अगर उसे भी डिसमेंटल कर दिया जाएगा तो कैसे काम करेंगे। और साथ में ये भी कह रहे थे कि इस लॉ का जो सेक्शन एट है वो ये कहता है, farmers were also angry with the wording of section eight of this law, which said farmers could approach a sub-divisional magistrate S D M for dispute resolution, but smaller farmers were not powerful or influential enough to access the access the S D M office. तो यही कहती है कि एस डी एम के ऑफिस में आप चले जाइए, यानी कि आई ए एस के ऑफिस में चले जाए। अभी तो हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं, पर आप लोग जब फ्यूचर में आई ए एस बनेंगे, पावर आ जाएगी, तो होता ही है ना, आप लोग भी एक जो यू पी एस सी वाले होंगे तो वो थोड़ा आ जाता है कि यार एक पावर आ जाती है। अभी तो हम लोग कहते हैं कि देश सेवा करेंगे, बट वहाँ पे अलग ही ईगो आ जाती है, पावर आ जाती है कुछ लोगों में। काफ़ी लोग बहुत सिंसियरली जो सिविल सर्वेंट्स हैं वो देश को सेवा कर रहे हैं, and salute to them, I salute to them. But होता ही है कि उनके पास भी बहुत सारे काम होते हैं। जब आप एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन की आप रिपोर्ट्स पढ़ेंगे तब आप उसमें देखेंगे कि उनके पास इतने सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक, कि वो सारी चीज़ें देख नहीं पाएंगे। तो उनके पास टाइम नहीं होगा कि यार इतने वहाँ पे आपके जो स्मॉल फार्मर्स हैं वो वहाँ पे अगर कोई भी छोटा डिस्प्यूट लेके एस डी एम के पास चले जाए। तो इस कंसर्न कंटेक्स्ट में भी वो वहाँ पे थे कि एस डी एम हैंडल नहीं कर पाएगा, तो बेटर होगा डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कोई ढंग का मैकेनिज्म हो, अलग हो, जिसको एक्सेस कर पाए। तो ये लॉ सेकंड था जिसमें मैंने आपको बताया कि करंट सिनेरियो क्या है, उसके फीचर्स क्या है और साथ में उसकी फार्मर्स की कंसर्न क्या है। तीसरा था आपका एसेंशियल कमोडिटीज अमेंडमेंट एक्ट। ये लॉ कहता है this law was to scrap the government's power to limit stocks of essential food items except under extraordinary circumstances. और साथ में ये कहा था stock limit would be based on price rise in the market. तो जो स्टॉक लिमिट है वहां पे जो इंपोज करी जाती है गवर्नमेंट के ऊपर होती है, उसको एलिमिनेट कर दिया जाएगा except under extraordinary circumstances, and the stock limit would be based on price rise in the market. It also removed certain goods like edible oil and onion from that list, essential commodities की जो लिस्ट होती है उसमें से।
और जो it also enabled the government to regulate the supply of such commodities और even re include them on the list. तो ये इसकी की प्रोविजन थी, पर इस पे ज़्यादा कोई डिसएग्रीमेंट नहीं था। जो मेजर डिसएग्रीमेंट था वो पहली और दूसरी में था, जो आपका कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के रिलेटेड था, एम एस पीज के रिलेटेड था, लोकल मंडीज हो गई और ए पी एम सीज हो गई, उनके कंटेक्स्ट में था। तो ये था आपका farm laws का। तो फ्रेंड्स एक और चीज़ मैं कहूँगा, जब भी अगर farm laws के ऊपर अगर इस साल मेंस में क्वेश्चन आए तो ये नहीं है कि अब उसे रिपील कर दिया गया है तो आ, सिर्फ एक वन साइडेड आंसर देना चाहिए, सिर्फ गवर्नमेंट को गालियाँ निकालने लग जाए, ऐसा मत करिएगा। एक बैलेंस व्यू दीजिएगा हमेशा, चाहे कोई भी कॉन्ट्रोवर्शियल एक्ट हो, कोई भी कुछ हो, तो उसमें बैलेंस दीजिएगा कि गवर्नमेंट का भी क्या रोल था, गवर्नमेंट का क्या व्यू था, वो पुट करिएगा, फार्मर्स का क्या व्यू था वो भी आप साथ में पुट करिएगा अपने मेन्स आंसर में, और उसके बाद एक कंक्लूडिंग कंक्लूजन दीजिएगा। और साथ में ये भी अगर किसी ऑथेंटिक कमेटी की, कोई भी अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर कोई भी सुप्रीम कोर्ट की कमेटी है, उसने अगर कुछ रिकमेंडेशन दी है, या फिर फार्मर्स की कोई कमेटी है उसने कुछ रिकमेंडेशन दी है, जैसे मैंने आपको बताया था ऑल इंडिया किसान संघर्ष कोऑर्डिनेशन कमेटी है आपकी ए आई के एस सी सी, तो इस कमेटी की अगर कुछ रिकमेंडेशन है तो उसको मेंशन करिएगा, इंस्टेड ऑफ सेइंग कि we feel this, it's better to quote some committee, so that will give authenticity to your answer. तो फ्रेंड्स ये था लेक्चर मेरा farm laws के ऊपर, जो मैंने आपको बताया था कि इस सीरीज के अंदर अभी तक मैंने ये दूसरा लेक्चर है। पहला मैंने बताया था कि what is the procedure to repeal a law, फिर मैंने farm laws को पूरा डिटेल में समझा दिया है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के रिलेटेड, ए पी एम सीज के रिलेटेड जो भी अगर लेक्चर्स है वो soon I will be uploading them. तो ये एक आपकी कॉम्प्रिहेंसिव सीरीज हो जाएगी। तो I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया हो। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो then please feel free to comment on the YouTube section of our lecture. आप इस लेक्चर को लाइक करिए और अपने फेलो एस्पिरेंट्स के साथ शेयर करिए। और इनफैक्ट आपके घर में भी अगर कुछ लोग हैं जिनको farmers protest के बारे में पढ़ना है, अगर आपको लगा ये लेक्चर सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाया गया है तो आप उनके साथ भी शेयर करिएगा। और हम बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी अवेलेबल हैं, जैसे आपका फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब पे तो है ही हम, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। तो इन मीडियम्स के थ्रू भी आप हमें रीच आउट कर सकते हैं। तो friends, this is Deepak Singh on behalf of A Cube I A S. Bye, thank you.